हेलो एवरीवन, आज हम बनाएँगे पालक पनीर। तो इसके लिए हमें चाहिए होगी बिल्कुल साफ़ की हुई, धोई हुई पालक। और फिर हम क्या करेंगे, कढ़ाई में पानी उबालेंगे और उस पानी में पालक को ब्लांच कर लेंगे। इसे एक दो मिनट के लिए पकाएँगे। फिर इस गर्म पानी को निकाल देंगे और जो पालक है उसे छन्नी में डालेंगे और हम इसके ऊपर ठंडा ठंडा पानी, फ्रिज का पानी डाल देंगे ताकि कुकिंग प्रोसेस यहीं पर स्टॉप हो जाए। अब हम एक कढ़ाई लेंगे, उसमें ऑयल को गर्म होने देंगे। तब तक हम प्याज वगैरह काट लेंगे। तो एक लंबा स्लाइस किया हुआ प्याज, थोड़े से लहसुन की कलियाँ, एक हरी मिर्च हम डाल के इसे अच्छे से पका लेंगे। तो जब तक ये प्याज जो है वो थोड़े ट्रांसलूसेंट ना हो जाएँ। मैं जो हूँ इस रेसिपी में अदरक यूज़ नहीं करती क्योंकि जो आ, हमारा पालक है वो थोड़ी कड़वी होती है तो मेरे को वो उसके साथ अदरक के साथ थोड़ा अलग सा टेस्ट आता है तो इसलिए मैं इसमें अदरक नहीं यूज़ करती। आप चाहें तो यूज़ कर सकते हैं। इसमें दो टमाटर ऐड कर दीजिए, फिर इसे ढक के पकाइए कि जो हमारे टमाटर हैं वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाएँ। इसे स्पैचुला से चेक कर लीजिए कि भाई ये सॉफ्ट हुए हैं कि नहीं। अगर थोड़े थोड़े दब रहे हैं इसका मतलब अच्छे से पक चुके हैं। फिर हम जो है इसे अच्छे से पकाने के बाद गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। ठंडा होने के बाद एक मिक्सिंग जार में इसे निकाल लेंगे। पालक को हम इसमें ऐड कर देंगे जो हमने ब्लांच की थी। अब इसका एक स्मूथ सा पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। जब हमारा पालक का पेस्ट तैयार हो जाएगा, इसे साइड में रखेंगे। एक कटोरी लेंगे, उसमें दो चम्मच आटे के, गेहूँ के आटे के डाल लेंगे। इससे क्या होगा, हमारी जो पालक है उसमें गाढ़ापन आएगा। और इसमें डालेंगे दो चम्मच धनिया पाउडर, इसमें डालेंगे थोड़ी सी हम हल्दी और एक चम्मच लाल मिर्च। ये लाल मिर्च जो मैंने डाली है ये रंग के लिए है, इसमें तीखापन नहीं होता। और हम थोड़ी सी हींग ऐड कर देंगे। उसके बाद हमने वही कढ़ाई लेनी है। उस कढ़ाई में हमने क्या करना है, ऑयल ऐड करना है। इसमें सारा स्वाद है प्याज वगैरह का, तो सेम कढ़ाई यूज़ कर लेंगे हम। इसमें जो ये हमने मसाला तैयार किया है, पाउडर बनाया है हमने जो, इसको अच्छे से भून लेंगे क्योंकि हमारा आटा हमने इसमें ऐड किया है तो वो आटा कच्चा नहीं रहना चाहिए। तो इसे दो तीन मिनट के लिए अच्छे से हम भून करके तैयार कर लेंगे। जब ये अच्छे से भुन जाएगा तो उसके बाद हम इसमें हमारी जो पालक है उसको ऐड कर लेंगे। तो जैसे ही हम पालक ऐड करेंगे, आप देख रहे हैं थोड़े बबल्स आ रहे हैं। अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल के अच्छे से हिला डुला के डाल देंगे। अब पालक कड़वी होती है तो उसका कड़वापन कम करने के लिए हम क्या इस्तेमाल कर रहे हैं, दही का। तो दही को उसी मिक्सिंग जार में मैंने फेंट लिया और फिर उसके बाद उसे पालक में ऐड कर दिया। अब इसे अच्छे से उबलने देंगे, उबाला आने देंगे इसमें। अब आप देखेंगे कि मैंने कहीं भी इसमें नमक ऐड नहीं किया था। तो अब इस स्टेज पर मैं क्या करूँगी, इसमें नमक ऐड करूँगी स्वाद अनुसार, जो भी आपका टेस्ट है उसके अकॉर्डिंग आप नमक ऐड कीजिए। फिर इसे ढकने, ढक के पकाइए थोड़ी देर और जब ये अच्छे से गाढ़ी हो जाए तो आप इसे, इसके अंदर आप, अब आप पनीर ऐड कर सकते हैं। अब मैंने जो पनीर इस्तेमाल किया वो मैंने घर में ही तैयार किया था, तो उसकी रेसिपी मैं आपको बाद में दूँगी। तो वही पनीर मैंने काट करके क्यूब्स की शेप में इसमें डाल दिया है। बहुत ही अच्छी रेसिपी है ये, बहुत ही हेल्दी रेसिपी है। मैं इसमें दोबारा से वो तड़का नहीं देती, मैं एक ही तड़का देती हूँ, क्योंकि मुझे थोड़ा ऑयल, ज़्यादा ऑयल पसंद नहीं है। तो मैंने स्टार्टिंग में ही जो जितना ऑयल यूज़ किया यूज़ किया। नहीं तो कई लोग क्या करते हैं, रेसिपी को और अच्छा इंटरेस्टिंग बनाने के लिए ऊपर से लाल मिर्च का तड़का डाल देते हैं तेल वाला, तो मैं वो ऐड नहीं करती। बस अब इसे हम फिनिश करेंगे गरम मसाले के साथ। हमारी पालक पनीर बिल्कुल तैयार है, ये गाढ़ी हो चुकी है और एकदम गर्मा गर्म सर्व कीजिए पालक पनीर।